अवैध संबंधों का जो अंजाम होता है बड़ा ही खतरनाक होता है, बड़ा ही खराब होता है, यह मैं बार बार कहता हूँ। आज की घटना में भी ऐसा ही हुआ है। यहाँ पर ढोलक की रस्सी से किन्नर गर्लफ्रेंड का गला घोंट कर पहले तो उसको जान से मार दिया और फिर उसको गांव से बाहर ले जा करके पेट्रोल डालकर उसमें आग लगा दी। आखिर क्या हुआ था इस घटना के अंदर, पूरी सच्चाई जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और Tirchhi Baat चैनल में आपका स्वागत है। यह घटना Rajasthan Jaipur ke papad gaon की है। papad gaon के अंदर सुबह सुबह लोग जब घूमने के लिए बाहर निकलते हैं तो एक अधजली लाश सड़क किनारे पड़ी हुई थी, तो वह देखकर घबरा जाते हैं। पुलिस को बुलाया जाता है, पुलिस आती है, लाश को अपने कब्जे में लेती है। लाश की शिनाख्त करवाई जाती है तो गांव के लोग पहचान लेते हैं कि इसका नाम है नीलू किन्नर, जिसकी उम्र 25 साल है। इसको आखिर कौन मार गया? तो पुलिस यहाँ पर अब छानबीन में जुट जाती है और दोस्तों पुलिस यहाँ पर पता लगाने में कोशिश करती है, लेकिन पुलिस को यहाँ पर कोई क्लू नहीं मिलता है। सीसीटीवी कैमरों को भी खंगालती है, लेकिन यहाँ पर एक बोलेरो गाड़ी नज़र तो आई थी, लेकिन वापस वह नहीं आई। अब यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, मामला थोड़ा सा और आगे बढ़ता है। जो नीलू किन्नर होता है वह इधर उधर जा कर के नाच गा करके पैसा कमाया करता है। उसके साथ एक नरसी मीना नाम का व्यक्ति रहा करता है, जिसके पास बोलेरो है और बोलेरो में बैठा करके वह अपने साथ उसको ले जाया करता है। और नरसी मीना के साथ एक सुनील भाट भी उसके साथ रहा करता है, जो कि ढोलक बजाया करता है। नरसी मीना को तीन हज़ार रुपये पर डे के हिसाब से वह देती है किन्नर, जिसका नाम नीलू है, और सुनील भाट को पाँच सौ रुपये ढोलक बजाने के दिया करती है। इसी तरह से गांव-गांव जाकर, शहर शहर जाकर वह लोगों के सामने नाचती और पैसा कमाती है। इस तरह से उनका काम चल रहा होता है। अब यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, धीरे धीरे जब समय गुजरता है तो जो नरसी मीना होता है उसको नीलू से प्यार हो जाता है, उसके साथ प्रेम प्रसंगों में चल जाता है, दोनों की प्रेम कहानी जोरों पर हो जाती है। इधर नीलू के जो प्रेमी होता है नरसी मीना, उसकी पत्नी को पता लग जाता है कि उसका पति एक किन्नर के साथ प्रेम प्रसंगों में है, तो वह अपने पति को छोड़ करके अपने मायके चली जाती है। कई बार तो पहले झगड़ा करती है, लेकिन बाद में जब झगड़े से बात नहीं बनती है तो अपने पति नरसी मीना को छोड़ करके वह मायके चली जाती है। उसके बाद क्या होता है दोस्तों, जब नरसी मीना की पत्नी घर छोड़कर चली जाती है तो अब नरसी मीना खुली छूट हो जाती है उसको और आराम से प्यार प्रसंग में रचा रहता है। कुछ दिन गुजरते हैं, कुछ दिन गुजरने के बाद अब उसको पता चलता है कि नीलू किन्नर के तो और लड़कों के साथ भी संबंध हैं, उनसे भी वह फ़ोन पर बातें किया करती है। अब यह बात नरसी मीना को बहुत बुरी लगती है और साथ में सुनील भाट जो होता है, जो शराब पी करके उनके साथ ढोलक वगैरह बजाया करता है, तो उसको भी बुरा लगता है कि भाई मेरे दोस्त नरसी मीना को छोड़ करके उसकी प्रेमिका नीलू दूसरे से बात करती है। तो ये दोनों दोस्त आपस में प्लानिंग करते हैं और फिर शाम को जब नीलू के पास जाते हैं तो उसके साथ कहासुनी करते हैं और इनके बीच में लड़ाई हो जाती है। और यहाँ पर अब क्या होता है, जो नरसी मीना होता है अपने दोस्त सुनील भाट की ढोलक का ढोलक की जो रस्सी होती है उसको लेकर के इस नीलू के गले में लपेट करके उसको खींचने लगता है।
और सुनील भाट भी उसको ज़ोर से खींचता है। उसके बाद इसकी मौत हो जाती है क्योंकि सारे लोगों ने शराब जो पी हुई थी। उसके बाद अब इसकी लाश को ठिकाने लगाने का मौका आता है तो यहाँ पर नरसी मीना और सुनील भाट यह दोनों सोचते हैं कि लाश को ठिकाने कैसे लगाया जाए। तो नरसी मीना जो होता है अपने चचेरे भाई को भी बुला लेता है, जिसका नाम होता है सुनील, और उसको भी papad gaon के पास ही बुला लेता है और इधर से उसके साथ नरसी भाट था। ये तीनों मिलकर के अब यहाँ पर सुनील को भेजते हैं बुलेट मोटरसाइकिल की चाबी दे करके कि जा इसमें टंकी फुल करवा ले, करवा कर ले आ, एक हज़ार रुपये देते हैं उसको। तो वह पेट्रोल से टंकी भरवा ले आता है, आकर के उस पेट्रोल को निकाला जाता है, उसको एक बोतल में कट्टी में भर लिया जाता है। उसके बाद गाड़ी से इस नीलू किन्नर की लाश को ले जाया जाता है और papad gaon के पास सड़क किनारे इसको डाल करके इसको, इसके ऊपर आग लगा दी जाती है पेट्रोल छिड़क करके। और वहाँ से यह लोग इतने चालाक होते हैं कि जहाँ जिस रास्ते से जाते हैं उस रास्ते से वापस नहीं आते हैं। तो यहाँ पर जब सुबह पुलिस को लाश मिलती है तो सीसीटीवी कैमरों में देखती है तो कोई क्लू यहाँ पर नहीं मिलता है, क्योंकि जो बुलेरो उनको दिखाई दी थी वह एक बार गई थी, वापस नहीं आई थी, तो वह शक के दायरे में नहीं आई थी। अब यहाँ पर क्या होता है, जो नीलू सुनील भाट होता है जो ढोलक बजाया करता है, वह दूसरे तीसरे दिन शराब पीता है किसी दोस्त के पास और शराब पीता हुआ उससे अपने किए गए कुकृत्य की गिलानी होती है और ज़ोर ज़ोर से रोने लगता है। उस दोस्त से कहता है कि मुझे तो नर्क मिलना चाहिए, मुझे तो मर जाना चाहिए, मैंने एक इंसान की हत्या कर दी है। तो यहाँ पर वह सारी घटना उस दोस्त के साथ खोल देता है जिस दोस्त के साथ वह शराब पी रहा था। वह दोस्त भी बड़ा चालाक होता है, उसकी सारी बातों को सुनता है, प्यार प्यार में सारी चीज़ों को पूछ लेता है और फिर पुलिस के पास जा, चला जाता है। वहाँ जाकर सारी घटना पुलिस को बता देता है और पुलिस इन तीनों को अरेस्ट कर लेती है, इनको जेल में डाल दिया जाता है। तो यहाँ पर इन तीनों ने एक तरह से ये अय्यासी ही कर रहे थे, एर गैर का पैसा आ रहा था इनके पास और उससे मौज मस्ती कर रहे थे। शराब पीना, अय्यासी करना, संबंध बनाना, प्रेम प्रसंग करना, पत्नी बच्चों को धोखा देना, इस तरह का कृत्य चल रहा था। और इस तरह के कृत्यों में हमेशा जान जाया करती है या फिर बड़े कबाड़े हुआ करते हैं। ऐसा ही यहाँ पर इस घटना के अंदर हुआ। कभी भी ऐसा ना करें, ज़िंदगी बहुत अनमोल है, इसको बचा कर रखें। ज़िंदगी एक बार मिलती है, बार बार नहीं मिलती है। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो इसको शेयर जरूर कर दिया करें और अगला प्रोग्राम बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, रिश्तों की अहमियत को समझें। जय हिंद, जय भारत।